फिर आता है हमारा 142 नंबर जो श्लोक है उसको आप देखिए, यानी यहाँ पे फल वर्ग स्टार्ट हो गया। तो दाड़िम के लिए पहले बोला है द्विविधम, दाड़िम दो प्रकार का होता है, मधुरम च अम्लमेव च, यानी एक तो खट्टा और एक मीठा, यानी मधुर और अम्ल दो प्रकार का दाड़िम होता है। त्रिदोषघ्नम तु मधुरम अम्लम वात कफापहम, यानी जो मधुर दाड़िम है आपका वो त्रिदोषघ्न है, तीनों दोषों को नाश करने वाला, और जो अम्ल जो खट्टा है वो वात कफापहम बोला गया है। फिर 143 नंबर जो श्लोक है उसकी सेकंड लाइन में हाई, हाईलाइट कर लीजिए, चक्षुष्यम सर्वदोषघ्नम वृष्य आम्लकी फलम, जो आम्लकी है हमारा आंवला है उसको चक्षुष्य बोला है, सभी दोषों का नाशक, और वृष्य बोला गया है आंवले के फल को। और एक सौ वन फोर फोर नंबर जो श्लोक है नेक्स्ट पेज पे आइए, उसका लास्ट वर्ड देखिए, फलेभ्यो अभि अभ्यधिक च तत्, यानी जो सभी फल हैं उनमें श्रेष्ठ। आचार्य सुश्रुत के अनुसार जो फल हैं उनमें श्रेष्ठ जो है वो आमलक को वो बोलते हैं, और आचार्य चरक जो है वो द्राक्षा को बोलते हैं। ठीक है, आचार्य चरक और वाग्भट द्राक्षा बोलेंगे, आचार्य सुश्रुत आमलक जो है वो आम उसको सबसे ज्यादा श्रेष्ठ बोलते हैं। नेक्स्ट अब आप आ जाइए 174 या 175 नंबर जो आपका श्लोक है, पेज नंबर 248 पे, उसमें देखिए कच्चा बिल्व, यानी बिल्व के गुणों की बात की गई है। कफ अनिल हरम तीक्ष्णम स्निग्धम संग्राही दीपनम, ये सारे गुण किसके बोले गए? बाल बिल्व। जो बिल्व का वैसे तो हम फल बोलते हैं कि जब वो पक जाए अच्छे से तभी खाने चाहिए, लेकिन बिल्व का फल कच्चा ही श्रेष्ठ बताया गया। तो कच्चा यानी बाल बिल्व के लिए बोला कि वात और कफ को हरने वाला, तीक्ष्ण है, स्निग्ध है, संग्राही है, दीपन है। जो पक्व हो जाए, अगली लाइन में देखिए विद्या तदेव समपक्वम को हाईलाइट कर लीजिए, जो पक्व है, और इसी लाइन में सबसे लास्ट वर्ड पूति मारुतम, दुर्गंधित वायु को उत्पन्न करने वाला होता है। जो पक्व बिल्व है वो अच्छा नहीं होता, यानी पूति मारुत को करने वाला होता है। जो बाल बिल्व है वो अच्छा है, वो वात और कफ को हर रहा है, तीक्ष्ण है, स्निग्ध है, संग्राही और दीपन का काम करता है। नेक्स्ट आता है हमारा, आप दो सौ नब्बे, दो सौ दस नंबर जो श्लोक है वहां आइए, 260 नंबर पेज पे, जहां पे इति फल वर्ग है। अब फल वर्ग को जो है वो समाप्त कर दिया गया, तो यहाँ पे फर्स्ट लाइन हिंदी की हाईलाइट कर लीजिए, बिल्व फल को छोड़कर अन्य सभी फलों में पके हुए फल प्रशस्त बोले गए हैं। बिल्व का जो है वो फल कच्चा ही गुणयुक्त होता है, ये हमने आपको अभी बता ही दिया। सभी फल वैसे हम नॉर्मली तभी खाते हैं ना जब वो पक गए हो, अच्छे गुणयुक्त तभी बोला जाता है, लेकिन जो बिल्व है उसका कच्चा ही फल जो है वो गुणकारक माना गया है। अब यहाँ पे हमारे शाक वर्ग है जो वो स्टार्ट होता है, तो शाक वर्ग है जो हमारा, उसमें सबसे पहले 213 नंबर पेज, 213 नंबर श्लोक पे देखिए, पित्तघ्नम तेषु कुष्मांडम बालम, यानी जो बाल है यानी कच्चा जो कुष्मांड है आपका, उसके लिए बोला है पित्तघ्न होता है। फिर मध्यम कफापहम, जो मध्यम है यानी अधपका सा है, उसको बोला गया है कफावहम, कफावहम। फिर शुक्र लघु सक्षारम दीपनम बस्ती शोधनम, ये जो बस्ती शोधन है, आगे सर्व रोग हरम चेतो विकारिणाम, ये किसके लिए बोले गए हैं, पका हुआ जो है, पक्व जो हो गया उसके लिए बोला गया है कि वो हमारा बस्ती का शोधन करने का काम करता है। 214 नंबर जो श्लोक है उसकी सेकंड लाइन में हाईलाइट कर लीजिए, दृष्टि शुक्र क्षय करम कालिंदी कफ वात कृतम। कालिंदी जो फल है, तरबूज है, उसके लिए बोला गया कि दृष्टि शुक्र इन सब का क्षय करता है और वात और कफ को करने वाला होता है। फिर हमारा आता है 223 नंबर श्लोक में, यहाँ पे क्या बोला गया है, गुरुवी गुरु स्वादु शीता अशीता मतलब पिपली आर्द्र कफापहम। आर्द्र पिपली के लिए बोला गया कि गुरु होती है हमारी, रस में मधुर है, शीत है और कफावहा है, कफ को करने वाली है। शुष्क अगर वो सूख जाए तो कफ अनिल अग्नि यानी कफ और अनिल का नाशक, सवृष्य और पित्त जो है वो अविरोधनी बोला गया है। इसी श्लोक में यानी जो ये पैराग्राफ नीचे दिया है 223 से 227 का, इसकी थर्ड लाइन में देखिए, न अति उष्णम न अति शीतम च वीर्यतो मरीचम सितम, यानी मरीच के लिए क्या बोलते हैं आचार्य सुश्रुत कि जो आ, मरीच होती है, श्वेत मरीच के लिए बोलते हैं, वीर्य में न तो उष्ण है न ज्यादा शीत है। कौन सी मरीच, मरीचम सितम, श्वेत मरीच के लिए बोला गया है। श्वेत मरीच किसको बोलते हैं हम, सहजन जो शिगरू होता है उसके बीजों को बोलते हैं। नेक्स्ट जो है वो हमारा आता है अब यहाँ पे 240 नंबर जो श्लोक है आपका, मूल कपोतिका के बारे में बोला गया है, यानी मूली को बोलते हैं। तो मूली को क्या बोला है 240 की सेकंड लाइन में, सर्व दोष हरा लघवो कंठ्या मूल कपोतिका, यानी जो छोटी मूली होती है उसको क्या बोला गया है, सर्वदोष नाशक है, लघु होती है और कंठ है, कंठ की शुद्धि करती है। महत्तदम, जो बड़ी मूली है वो क्या है, गुरु विष्टम्बी तीक्ष्ण आमम त्रिदोषकृत, तीनों दोषों को जनन करने वाली। छोटी मूली अच्छी बताई गई है कि तीनों दोषों को हर रही है, जो बड़ी मूली है वो त्रिदोष कृत बताई गई है।
फिर 242 में आप देखिए शुष्कम लिखा है ना वर्ड पहली लाइन में, तो शुष्क के लिए क्या बोला है, त्रिदोष शमन, तीनों दोषों का शमन करिए और विष दोष हरम, ये शुष्क मूली के बारे में बताया गया। तो जो मूली है उसमें आपने देखिए जो लघु मूली है उसको बोला गया सभी दोषों को हरती है, लघु है। जो बड़ी मूली होती है उसको तीनों दोषों को बढ़ाने वाली त्रिदोष कृत बोला। फिर जो शुष्क मूली है उसको त्रिदोष शामक और विष दोष हर बोला गया है। फिर हमारा दो सौ तरतालीस नंबर जो श्लोक है उसकी हिंदी आप देखिए, शाकों के या मूली के किसी के भी पुष्प, पत्र, फल ये उत्तरोत्तर यथोत्तर एक दूसरे से पचने में भारी होते हैं। मतलब पुष्प से ज्यादा पत्र भारी है, पत्र से ज्यादा उसका फल भारी है। फिर 244 नंबर श्लोक पे आ जाइए आप, 244 पे, सेकंड लाइन देखिए इसकी, वृष्यश्च मेधा स्वर वर्ण चक्षु भग्न अस्थि संधान करो। रसोने को बॉक्स में बंद कर लीजिए। रसोन के लिए बोला गया कि वृष्य होती है, मेधा को बढ़ाने वाली, स्वर को बढ़ाने वाली, वर्ण नेत्रों के लिए अच्छी, भग्न यानी जब अस्थि मतलब फ्रैक्चर हो रहा है या फिर अस्थि संधान करो, जोड़ने का काम करता है रसोन। इसके विमर्श में पहली लाइन हाईलाइट कर लीजिए, पित्त आवृत व रक्त आवृत वात के सिवा अन्य सभी वात रोगों में रसोन को उत्तम बोला गया है। ठीक है, यानी सिर्फ वात आवृत मतलब सॉरी पित्त आवृत या रक्त आवृत वात, इन दोनों को छोड़ के बाकी वातज कोई भी रोग हो उसमें आप रसोन दे सकते हो, अच्छी होती है सब में। फिर नीचे जो है वो 246 और दो की जो हिंदी है वहां पे पलांडू यानी प्याज के लिए बोला गया है, ज्यादा उष्ण वीर्य नहीं होता, न अति उष्ण वीर्य। तो इतनी लाइन आपको सिर्फ याद रखनी है। नेक्स्ट आता है 255 नंबर श्लोक में 255 पे, वहां पे देखिए क्या लिखा है, पुनर्नवम शाकम यानी पुनर्नवा का शाक, लास्ट लाइन लास्ट वर्ड है जो, पुनर्नव शाकम विशेषा शोफ नाशनम, शोफ का नाश करने वाला होता है पुनर्नवा। आपको पता है डायूरेटिक्स में आता है हमारा पुनर्नवा Ayurveda में, तो पुनर्नवा शोफ का नाश करने वाला होता है। फिर आप देखिए जो इससे नीचे दो सौ टू फाइव एट से लेके टू सिक्स वन की हिंदी है ना, जो उसमें तंडुलीय वर्ड है इसको हाईलाइट कर लीजिए। तंडुलीय यानी चलाई जो होती है उसके लिए बोला गया है। इसी लाइन में देखिए रक्तपित्त मद नाशक और विष नाशक है जो, इसको अंडरलाइन कर लीजिए, स्टार लगा लीजिए। तंडुलीय जो है उसको बोला गया मद और विष का नाशक होती है। नेक्स्ट आ जाइए आप 282, ये वाला जो चैप्टर है बहुत बड़ा है लेकिन पढ़नी चीजें कहीं कहीं से हैं हमें इसमें, ठीक है। तो 282 नंबर पे श्लोक पे आ जाइए आप। अगस्त्य जो पुष्प है उसके लिए बोला है न अति उष्ण न अति शीत उष्ण, यानी ना ज्यादा शीत है ना ज्यादा उष्ण है। नक्तांध्या नाम प्रशस्यते, यानी नाइट ब्लाइंडनेस हो तो उसमें प्रशस्त बोला है अगस्त्य।
नाइट ब्लाइंडनेस में अगस्त है जो उसके पुष्पों को प्रशस्त बताया गया, ये आपको याद होना चाहिए। फिर आता है हमारा टू नाइन सेवन नंबर जो श्लोक है राइट पेज पे कि पत्र सॉरी पुष्पम पत्रम फलम नाल कंदाश्च गुरुवा क्रमात, यानी पुष्प, पत्र, फल, नाल और कंद ये उत्तरोत्तर एक दूसरे से गुरु होते हैं। पुष्प से ज्यादा पत्र, पत्र से ज्यादा फल, फल से ज्यादा नाल और उससे ज्यादा जो है वो कंद, यानी एक दूसरे से ज्यादा जो है वो गुरु होते हैं उत्तरोत्तर।